jai shri krishna, radhe radhe. Welcome back to my channel, जहां हम बातें करते हैं लड्डू गोपाल के भोग, वस्त्र और श्रृंगार के बारे में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। ठाकुर जी की कृपा आप सब पर यूँ ही बनी रहे और आप सब यूँ ही हंसते और मुस्कुराते रहें, खुश रहें। तो चलिए आज की वीडियो में लेके आई हूँ शरद navratri की पूजन सामग्री में क्या-क्या होना चाहिए, क्या-क्या सामग्री ज़रूरी है संपूर्ण पूजन के लिए। तो चलिए देर न करते हुए हम शुरू करेंगे वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो जब हम पूजा के सामान की लिस्ट बनाएं तो सबसे पहले आप ओम लिख लीजिए, श्री गणेश लिख लीजिए या फिर स्वास्तिक का चिन्ह बना लीजिए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम हल्दी से। सबसे पहले हल्दी होनी चाहिए, खड़ी हल्दी ले लीजिए, लौंग, सुपारी, इलायची, कलावा, जनेऊ, जनेऊ पीला सफ़ेद दोनों, क्योंकि इसमें भगवान शिव का भी आप पूजन जरूर कीजिएगा। तो भगवान शिव को सफ़ेद जनेऊ चलता है और गणेश जी को पीला जनेऊ चढ़ता है, क्योंकि अगर हम माता रानी की पूजा कर रहे हैं तो हमें शिव शंकर की पूजा भी साथ में ज़रूर करनी चाहिए। कलावा, कलावा अगर कॉटन का लें तो ज़्यादा ही बेहतर है। तिल ले लीजिए, काले सफ़ेद जैसे चाहें, और बतासे, कपूर ले लीजिए, घी ले लीजिए। अब अखंड जोत आप घी से जलाएं या तिल के तेल से जलाएं, वो आपके ऊपर है, जैसा आपको उचित लगे वैसा आप कीजिए। और दीपक के लिए तो घी चाहिए ही चाहिए। रुई की बाती दो ले लें, एक अखंड जोत के लिए और एक दैनिक पूजा के लिए रोज़ के छोटी वाली बातें आती हैं वो ले लीजिएगा। पंचमेवा उनके भोग के लिए, एक, एक टाइम तो भोग हम पंचमेवे का लगाते हैं, एक उस टाइम उनके पसंदीदा भोग हम बना ही देते हैं कुछ ना कुछ। तो पंचमेवा, इलायची दाना, बतासा, मिश्री, शहद, जौ और गेहूं मिक्स। गेहूं और जौ हम जौ बोने के लिए लेते हैं, इन्हें मिला के जो हम माता रानी के नोक दे बोते हैं जौ। इसके बाद कलश आप चाहें तो मिट्टी का ले लीजिए, तांबे का ले लीजिए, चाहे पीतल का ले लीजिए, प्लस ढक्कन साथ में होना चाहिए, ठीक है। सोना चांदी जैसा चाहें आप कलश ले लीजिए, सिर्फ स्टील लोहे का और जो है कलश पूजा में इस्तेमाल नहीं होता है, ठीक है। एक बर्तन जौ बोने के ले लीजिए, जौ जिसमें हम बोते हैं, चाहे मिट्टी का ले लें, चाहे बांस की डलिया ले लें, चाहे प्लेट में बोलें, जैसा आपको उचित लगे। उसके बाद एक चौकी लें, चौकी पे बिछाने के लिए एक लाल पीला कपड़ा ले लें जो चौकी पे हम बिछाते हैं। चुनरी ले लीजिए माता रानी के लिए, धूप बत्ती और माता को श्रृंगार का सामान और गंगा जल, गंगा जल तो ज़रूरी ले लीजिए, शहद। अब हम चलते हैं स्नान की तरफ के स्नान में क्या-क्या सामग्री लगनी है तो उसे अब मैं बता देती हूँ। स्नान के लिए हम पंचामृत बनाते हैं, तो पंचामृत के लिए क्या-क्या सामग्री, जैसे कि दूध, दही, घी, शहद और और पंचमेवा, तो इससे हम पंचामृत बना के उससे स्नान कराते हैं। और कुछ हम मिक्स फूल ले लीजिए, सभी प्रकार के ले लीजिए फूल उनके लिए। और जो है आप सभी तरह के फूल ले लें माता रानी के लिए, और एक माला ले लें माता रानी को पहनाने को, कलश पे पहनाने को, और पान के पत्ते, नारियल ले लें, और प्लस आम के पत्ते या अशोक के पत्ते जो नारियल पे हम लगाएंगे, जिस पे हम नारियल स्थापित करेंगे। चौकी सजाने के लिए अष्टदल कमल बनाने के लिए कलर करके चावल रख लीजिएगा, या रेडीमेड ले लीजिएगा आप, कलरफुल चावल आते हैं रेडीमेड भी, तो वो ले लीजिएगा अष्टदल कमल बनाने के लिए। और अगर अष्टदल कमल नहीं बना सकते हैं तो आप चावल थोड़ा थोड़ा चौकी पर छिड़क दें और उसके ऊपर ही विराजमान कीजिएगा गणेश जी को भी, माता रानी को भी, और कलश स्थापना भी उसी पर कीजिएगा। कलश स्थापना जहाँ करें वहाँ थोड़ी सी चावल की ढेरी आप अवश्य लगा लें, उसके ऊपर ही कलश स्थापना करें। और नारियल की भी आपकी इच्छा है, अगर चाहें तो आप हरा वाला कच्चा नारियल जो आता है वो भी ले सकते हैं, लेकिन पानी वाला होना चाहिए, या वह पका नारियल पानी वाला ले सकते हैं, पानी वाला अवश्य होना चाहिए। उसके बाद रोली, चंदन, केसर और सुहाग की सामग्री मैंने आपसे बताई दी है, सभी कुछ लेना है। और कंडा हवन के लिए, हवन सामग्री, कपूर मैं बता ही चुकी हूँ, पान, सुपारी, लौंग, इलायची, ये सब मैंने आपको पहले ही बता दिया है। और अगर आप प्रतिदिन माता रानी की धूप दिखाएंगे तो गूगल, लोबान, ये सब आएगा, कमलगट्टा। और इसमें जो है सामग्री आप अप डाउन करके अपने हिसाब से ले सकते हैं। और सुहाग का सामान अगर हो सके तो आप अलग-अलग अपनी श्रद्धा के अनुसार ख़रीदें फिर लें, क्योंकि जो हम पैकेट लाते हैं उसमें कुछ सामान ऐसा जैसे कि चूड़ियाँ भी कभी-कभी प्लास्टिक की भी रख देते हैं। तो सुहाग का सामान अगर हो सके तो आप थोड़ा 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 अलग-अलग अपने हिसाब से ख़रीद के लेके आएँ सब। तो अगर आशा करती हूँ ये लिस्ट आप लोगों को पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ। jai shri krishna, radhe radhe.